नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार। आइए शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से।
उन्नाव में कोहरे में एक्सप्रेस वे पर सड़क घेर कर खड़े ट्रक से टकराई बाइक, युवक की मौत, बहन घायल। कोहरे में एक्सप्रेस वे की बद इंतजामी काल बनकर बर्फेगी। यह चेताने के बाद भी जिम्मेदारों ने आंख बंद कर ली है। गुरुवार को बहन को बीए की परीक्षा दिलाने जा रहे भाई की बाइक एक्सप्रेस पर सड़क घेर कर खड़े ट्रक में टकरा गई। हादसे में भाई की मौत हो गई, बहन घायल हो गई। हादसे के बाद खड़े ट्रक को हटवाया गया। औरास क्षेत्र के गांव रानीखेड़ा निवासी 18 वर्षीय अमन पुत्र सुरेंद्र सिंह यादव अपनी बहन रोली को बीए का पेपर दिलाने के लिए गुरुवार तड़के बाइक से बंगरमऊ से निकला। रास्ते में बेहटा मोजावर क्षेत्र के गांव सादीपुर के पास पहले से सड़क घेर कर खड़े ट्रक में उसकी बाइक पीछे से टकरा गई। हादसे में बाइक चला रहे अमन की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। पीछे बैठी बहन रोली घायल हो गई है। हादसे के बाद यूपीडा की रेस्क्यू टीम ने घायल छात्रा को बांगरमऊ सीएचसी में भर्ती कराया। हालत गंभीर होने पर ट्रामा सेंटर लखनऊ रेफर कर दिया गया है। पुलिस ने दिवंगत अमन के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। बिलख रहे स्वजन ने यूपीडा के जिम्मेदारों पर लापरवाही का आरोप लगाया है। कहा कि ट्रक को पहले हटा दिया गया होता तो हादसा न होता। स्थानीय लोगों के अनुसार गुरुवार की सुबह एक्सप्रेस वे पर घना कोहरा था। आगे 20 मीटर की दूरी तक कुछ भी दिखाई देना मुश्किल हो रहा था। ऊपर से ट्रक सड़क घेर कर खड़ा था, जिसे बाइक सवार देख नहीं पाया। घायल छात्रा गंज मुरादाबाद क्षेत्र के अशोक महाविद्यालय में बीए प्रथम वर्ष की छात्रा थी, जबकि परीक्षा केंद्र राधा कृष्ण महाविद्यालय हसनापुर था, जो एक्सप्रेस वे मार्ग से उतरने के बाद लगभग डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार।